अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप लिखा देख रहे हैं कि बैकग्राउंड में लिखा हुआ है बीपीएससी पीजीटी, यानी कि इसको बिहार में जो कहा जाता है वो प्लस टू भी कहते हैं और इसको जो है वो इलेवन ट्वेल्थ भी कहा जाता है, यानी कि जो है वो अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम है। ये उस सवालनामे का जो है वो जवाबी कलीद है या अनऑफिशियल आंसर की है। देखिए यहाँ से ये शुरू होती है और इसमें जो है वो सवाल दो तरह के इसमें सवाल हैं कि कितने सवाल हैं, दो हिस्से हैं इसके। एक तो जो है वो कंपलसरी लैंग्वेज है, वो कोई सा भी ले सकता है, चाहे वो पीजीटी हिंदी के लिए कर रहा है, कॉमर्स के लिए कर रहा है, इंग्लिश के लिए कर रहा है। तो उन सवालों को यहाँ यू से लिखा गया है। यू नाइन से स्टार्ट होते हैं और वो यू थर्टी तक हैं, यानी कि टोटल बाईस सवालात हैं जो उर्दू कंपलसरी है, उर्दू जनरल के हैं। उसके बाद में शुरू होते हैं मेन उर्दू के, जो कि सवालात शुरू होते हैं हमारे सेवेंटी वन से, जो शुरू होते हैं सवाल नंबर इकहत्तर से। कितने से? सेवेंटी वन से लेकर और वन फिफ्टी तक। तो टोटल अस्सी सवालात होते हैं वो। अस्सी और बाईस ये कुल मिलाकर एक सौ दो सवालात हैं। अब देखिए, अब शुरू करते हैं हम सबसे पहले पहले सवाल से, इतना कि जो है वो इसमें हमें नजर आ जाए। ज़ैल में इस्म कौन सा है? देखिए इस्म जो कहते हैं हम वो आप भी जानते हैं कि किसी भी जो है वो नाम को, जिसे हिंदी में संज्ञा, इंग्लिश में नाउन कहते हैं, किसी भी जगह के चीज़ के नाम को, शहर को इस्म कहते हैं। तो इसमें जो नाम है वो सिर्फ एक है, नदीम। अगला सवाल, आपने बहुत मज, अच्छा मजमून लिखा है, इस जुमले में लिखा क्या है? यानी कि ये काम हो रहा है, ये क्या किया हमने, काम किया है। तो इसको जो है वो क्या कहेंगे हम, फेल। जो भी कुछ काम होता है उसको हम फेल कहते हैं, और जो इस्म की जगह आता है वो ज़मीर होता है। अगला सवाल, इस्म के बदले जो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं क्या कहलाते हैं? यानी कि नाउन के प्लेस पर जो यूज होता है वो क्या कहलाता है? प्रोनाउन, इसको इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में सर्वनाम। तो ये क्या है? ज़मीर। अगला सवाल, ज़ैल में कौन सा लफ्ज मुअन्नस है? देखिए मुअन्नस जो है इसमें थोड़ा सा ये परेशानी की बात यह है कि बिहार के इलाकों में अक्सर आसमान को भी जो है वो मुअन्नस के ज़ुमरे में शामिल किया जाता है और वो इसमें आसमान जो है वो मुअन्नस में शामिल किया जाता है, जबकि आसमान जो है मुज़क्कर में आता है। आसमान नीला है, आसमान साफ है, और नदी जो है ये मुअन्नस में आती है। और कलम जो आता है ये भी मुज़क्कर आता है, कलम से लिखा जाता है, लिखी जाती नहीं है। तो हो सकता है कि रीजनलिज्म की वजह से, इलाकाइयत की वजह से इसको जो है वो एक से ज़्यादा मान लिया जाए। हालांकि आसमान और कलम जो है वो मुज़क्कर हैं और सिर्फ नदी मुअन्नस है। अगला सवाल, दर्ज दर्ज ज़ैल में से दुरुस्त जुमले की निशानदेही कीजिए, यानी कि कौन सा जुमला दुरुस्त है। आपने पढ़ लिया है, अच्छी किताब बार बार पढ़ी जाती है। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में शेर की जमा कौन सा लफ्ज़ है? शेर की जमा जो है वो अशआर या शेर, दोनों इस्तेमाल कर लेते हैं अक्सर। अगला सवाल, ज़ैल में बशर का मुतरादिफ लफ्ज़ कौन सा है? बशर कहते हैं इंसान को, इसीलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो लक़ब है वो है अबुल बशर, या जो है वो अबू इंसान भी कह सकते हैं उसको, तो इंसानों का बाप। तो अब बशर का मुतरादिफ इंसान। अगला सवाल, न, रोज का मुतज़ाद कौन सा लफ्ज़ है? देखिए शब रोज हम अक्सर पढ़ते हैं, ये कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो मौत ज़ीस्त, जो एक दूसरे के मुतज़ाद हैं। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में अल्फा दर्ज ज़ैल अल्फाज में किसका इमला दुरुस्त है? देखिए सलमा जो आता है वो सीन से होता है, थोड़ा सा जो है वो लिखने में कुछ गलती हो सक अरे हो सकती है, थोड़ा सा और इसको बारीक कर लेते हैं। ये सीन लाम मीम पर खड़ा ज़बर, सीन लाम मीम और खड़ा ज़बर, ये सलमा, ये गलत हो गया। और साबुन जो है ये स्वाद अलिफ से आता है, सना जो है वो ठीक है, सिर्फ एक सही है। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में इल्म की जमा क्या है? तो इल्म की जमा होती है उलूम। क्या होती है इल्म की जगह? उलूम, एक से ज़्यादा। अगला सवाल, देखिए ये पैराग्राफ है और इस पैराग्राफ को जो है वो मैं बड़ी स्पीड में पढ़ लेता हूँ। मोहम्मद इस्माइल मेरठी की पैदाइश मेरठ में, उन्हें बचपन से पढ़ने लिखने का शौक था। अपने शौक और मेहनत से उन्होंने बड़ी तरक्की की, कम उम्र में मुलाजिम हो गए। इल्म अदब की दुनिया में नाम पैदा किया। उर्दू और फारसी के उस्ताद की हैसियत से उन्होंने बच्चों की नफ्सियात, ज़ौक़ और शौक़, दिलचस्पी, पसंद और नापसंद का जायज़ा लिया। उन्हें तजर्बा उन्होंने उन्हें तजर्बात की मदद से उन्होंने बच्चों के लिए नज़में और उर्दू की दरसी किताबें तैयार की। ये किताबें हर ज़माने में मकबूल हुई और आज भी शौक़ से पढ़ी जाती हैं। इस्माइल मेरठी ने इन किताबों में आसान और सलीस ज़बान इस्तेमाल की है। बच्चों के मिजाज और उनके उनकी ज़हनी ज़रूरतों का ख़ास ख्याल रखा है। इन किताबों की अहमियत और ज़रूरत आज भी मुसल्लम है। छोटी छोटी बातों से बड़े बड़े नताइज पैदा करना इस्माइल मेरठी का ख़ास अंदाज़ है। बिलाशुबा वो आज भी बच्चों के सबसे पसंदीदा और अहम अदीब हैं। अब देखिए ये जो है वो इस्माइल मेरठी के बारे में था। अब इन पर सवालात हैं। सबसे पहला, इस्माइल मेरठी किस शहर में पैदा हुए? ये मेरठ में पैदा हुए। अगला सवाल, उन्हें बचपन में किस तरह का शौक था? पढ़ने लिखने का। अगला सवाल, इस्माइल मेरठी ने किसके लिए नज़में लिखी? देखिए इस्माइल मेरठी जो है वो बच्चों के शायर और बच्चों के सादी कहलाते हैं। अगला सवाल, इस्माइल मेरठी ने अपनी किताबों में किस तरह की ज़बान इस्तेमाल की है? बेहद आसान। अगला सवाल, छोटी छोटी बातों से बत, बड़े नताइज पैदा करना किसका काम था? अब ये इसमें लिखा हुआ है तो ये इस्माइल का, अरे ये किसका काम था? इस इस्माइल मेरठी का। इसमें से एक भी नहीं है तो कौन सा होगा? इनमें से कोई नहीं। अगला सवाल, इस्माइल मेरठी ने किस दुनिया में नाम पैदा किया? इल्म के अंदर। अगला सवाल, हवा, पानी और ग़िज़ा हमारी सेहत और ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। बे एहतियाती और बेकायदे से इन चीज़ों में खराबी पैदा हो जाती है। खाने की चीज़ें अगर खुली छोड़ दी जाए तो मक्खियाँ, गर्द और बीमारी फैलाने वाले जरासीम उनको आलूदा कर देते हैं। गर्द व गुबार और कारखाने से कारखानों से निकलने वाला धुआं और मुहलिक गैस हवा में आलूदगी पैदा कर देती हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे पीने के पानी के ज़ख़ीरे किस तरह आलूदा होते हैं। बावलियों, तालाबों और नहरों के पानी में कपड़े धोए जाते हैं, मवेशियों को नहलाया जाता है, इंसान भी वहीं नहाते हैं। इस तरह इंसान और जानवरों की सारी गंदगियाँ बावलियों और तालाबों में दाखिल हो जाती हैं और पानी आलूदा हो जाता है। नालियों की गंदगी और यहीं तक है। देखिए लफ्ज़ इसमें सवाल में है हमारी, वो हे रह गया गलती से, हमारी सेहत के लिए क्या ज़रूरी है? देखिए ग़िज़ा, पानी, हवा सब ज़रूरी है। अगला सवाल, बेएहतियाती और बेकायदगी से इन चीज़ों में खराबी पैदा होती है। अगला सवाल, हवा में आलूदगी किससे पैदा होती है? धुएं से होगी, जाहिर सी बात है, कारखानों से निकलने वाला धुआं उससे होती है। कपड़े किस पानी से धोए जाते हैं? इक़्तिबास के हिसाब से नहरों के पानी में लोग कपड़े धो रहे हैं। अगला सवाल, इंसान और जानवरों की सारी गंदगियाँ कहाँ दाखिल हो जाती हैं? इंसानों और जानवरों की जो सारी गंदगियाँ वो तालाब और बावलियों में दाखिल हो जाती हैं, तो इसलिए इसका जवाब हसबाला में एक से ज़ायद। आजकल बावलियों का तसव्वुर तो ख़त्म हो गया है। अगला सवाल, मवेशी और इंसान कहाँ नहाते हैं? बावलियों में भी नहाते हैं, तालाबों में भी नहाते हैं, नहरों में भी नहाते हैं, तो इसलिए इसमें से हसबाला में से एक से ज़ायद। अगला सवाल, अब देखिए ये इकहत्तर से लेकर और 150 तक जो सवालात हैं वो उर्दू के हैं, यानी कि ये उर्दू वालों के हैं जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ उर्दू का इम्तिहान देना है। तो ज़ैल में से किसका ताल्लुक़ अजीमाबाद से है, यानी कि अजीमाबाद किस जगह? पटना से। तो देखिए चकबस्त उत्तर प्रदेश से थे, अख्तर शीरानी राजस्थान से थे, जमील मजहरी का ताल्लुक़ है। अगला सवाल, उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर कुली कुतुब शाह हैं। अगला सवाल, सिराजुद्दीन अली खां आरजू किस शायर का नाम था? इनका पूरा पढ़ा जाता है, जैसे ही आप सिराजुद्दीन अली पढ़ेंगे तो आरजू अपने आप लग जाएगा, सिराजुद्दीन अली खां आरजू। अगला सवाल, चचा चक छक्कन ने खत लिखा किसका मज़ाहिया मजमून है? तो ये जो है वो कन्हई, ये हमारे इम्तियाज़ अली ताज ही का है ये। अगला सवाल, ड्रामा आगरा बाजार किसकी तसनीफ़ है? इनका ड्रामा आगरा बाजार किसने लिखा? देखिए हबीब तनवीर ने लिखा है और नज़ीर अकबर आबादी की नज़मों को बुनियाद बनाकर लिखा है। किसकी नज़मों के ऊपर? नज़ीर अकबर आबादी की। अगला सवाल, सिन्फ रुबाई का दूसरा नाम क्या है? तो रुबाई का जो दूसरा नाम है वो क्या है? दो बैती। अगला सवाल, हो उम्र हो उम्र खिज़र भी तो कहेंगे बवक्त मर्ग, हो उम्र खिज़र भी तो कहेंगे बवक्त मर्ग, हम क्या रहें यहाँ अभी आए अभी चले। तो ये शेर किसका है? किन साहब ने शेर को कहा है? इनमें से किसी, इन तीनों में से किसी का नहीं है। ये शेर है शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का। ज़ौक़ इसमें नहीं दिया है तो इसमें होगा हज़बाला में से कोई नहीं। अगला सवाल, खुदा से हुस्न ने एक रोज़ ये सवाल किया, खुदा से हुस्न ने एक रोज़ ये सवाल किया, जहां में क्यों ना मुझे तूने लाजवाल किया। तो ये किसका है शेर? तो ये शेर जो है वो देखिए किस नज़्म से है और किसका है? ये है अल्लामा इकबाल की हकीकत हुस्न से, और हकीकत हुस्न जो शामिल है वो बांगे दिरा में शामिल है। किस शेरी मजमुए में है? बांगे दिरा में। आगे तक के लिए भी हमें याद होना चाहिए ये किससे है। अगला सवाल, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब कुशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया। ये सवाल किसका है? ये, ये शेर किसका है? असगर गोंडवी का। और असगर गोंडवी मीर दर्द के बाद उर्दू के सबसे बड़े सूफी शायर हुए, यानी कि सबसे बड़े जदीद सूफी शायर। अगला सवाल, गर्मी और देहाती बाजार, ये जो है जोश मलिहाबादी की नज्म है। अगला सवाल, सवाल नंबर इक्यासी, मुस्तकिल अल्फाज की कितनी किस्में हैं? तो मुस्तकिल अल्फाज की जो किस्में हैं वो कुल मिलाकर पांच हैं। अगला सवाल, इसमें ज़र्फ़ की निशानदही कीजिए। इसमें ज़र्फ़ की जो निशानदही है वो क्या है? इसमें है, इसमें ज़र्फ़ चरागाह। अगला सवाल, लवाजिम इस्म कितने हैं? तो लवाजिम इस्म जो है वो कितने हैं? सिर्फ तीन हैं। अगला सवाल, सिफ़त ज़ाती की निशानदही कीजिए, यानी कि जिससे किसी चीज़ की ज़ात का पता लगे। तो यहाँ देखिए गंवार और ठोस, ये दोनों जो हैं वो ज़ात की तरफ इशारा कर रही हैं। किसी शख्स को गंवार कह दिया जाए या किसी चीज़ को जो है वो ठोस कह दिया जाए। चीज़ें जो हैं वो तीन किस्में पाई जाती हैं, ठोस, रकीक और गैस में। अगला सवाल, जिससे किसी चीज़ की अंदरूनी हालत या खसूसियत ज़ाहिर हो उसे क्या कहते हैं? यानी कि जिससे अंदर का पता लग जाए उसे क्या कहेंगे?
सिफ्ते ज़ाती। क्या कहेंगे? सिफ्ते ज़ाती, यानी कि जिससे किसी की ज़ात, पर्सनालिटी का पता लग जाए, इसमें नहीं है तो ये ई हो जाएगा। अगला सवाल, ज़मीर शख्सी की कितनी सूरतें हैं? तो ज़मीर शख्सी की कितनी सूरतें हैं? तीन है। पर्सनल प्रोनाउन की, पर्सनल प्रोनाउन थ्री टाइप्स के होते हैं। अगला सवाल, सतासी। रुमूज़ औकाफ में सबसे छोटा वक्फा कौन सा है? तो सबसे छोटा जो वक्फा होता है वो होता है कॉमा, जिसके लिए सबसे कम ठहराव होता है। किसमें होता है सबसे कम ठहराव? कॉमा में। अगला सवाल, जुमला मुअतरज़ा के पहले और आखिर में जो अलामत लगाई जाती है उसको क्या कहते हैं? यानी कि वावेन, इन्वर्टेड कॉमास। क्या कहते हैं उसको? इन्वर्टेड कॉमास। अगला सवाल, शेर के अज्जा को बहर के अरकान पर वजन करने को क्या कहते हैं? यानी कि जिस पर शेर को जो है वो तोला जाता है उसको कहते हैं हम तख्ती, ते काफ तो ये ऐन। अगला सवाल, वो अल्फाज जो किसी इस्म की हालत या कैफियत या कमियत जाहिर करते हैं उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो उसकी कंडीशन बता दे, उसकी जो है वो एक्चुअलिटी बता दे, या उसका जो है वेट एंड मास बता दे, उसे क्या कहते हैं? मिकदार। अगला सवाल, इसमें जमा की निशानदही करें, तो इस इसमें जमा की निशानदही क्या है? कतार भी जो है वो जो है वो क्या है? जमा है। अंजुमन भी, फौज भी, तो इसमें क्या हो जाएगा? एक से ज्यादा। अगला सवाल, हुर्फ ज़े किस जबान का खालिस लफ्ज़ है? देखिए डी ट्रिपल एस बी के फेवरेट सवालों में से एक है और ये यूपी TGT में, यूपीएससी एसएसबी में जो होता है वहाँ का भी ये फेवरेट सवाल है। ये फारसी की खालिस आवाज़ है। अगला सवाल, वो लफ्ज़ जो बजाय इस्म के इस्तेमाल किए जाते हैं क्या कहलाते हैं? जो नाउन के प्लेस पर यूज होता है या जो संज्ञा की जगह इस्तेमाल होता है, सर्वनाम, प्रोनाउन या ज़मीर। अगला सवाल, वो नाम जो बादशाह सरकार दरबार से आज़ादी तौर पर मिलता है, यानी कि जो किसी बड़े की तरफ सर, हुक्मरा की तरफ से मिलता है वो खिताब, जैसे सर। अगला सवाल, मुज़क्कर लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। देखिए हाजी मुज़क्कर है, हाजी से अगर इसका जो है वो मुन्नस निकाला जाए तो हज्जन आएगा। माली मुज़क्कर है क्योंकि माली पेड़ पौधे साफ करने वाला होता है, यानी कि बा, बागात का काम करने वाला, तो उसका होता है मालन या मालिन भी कह सकते हैं। और तीसरा पारसी जो है वो इसका होता है पारसन, क्या होता है? यानी कि जो पारसी मज़हब को मानते हैं, उसके मर्द को पारसी और उसकी औरत को पारसन कहा जाता है। तो ये तीनों ही जो है वो क्या है? मुजक्कर हैं। तो एक से ज़्यादा। अगला सवाल, मुअन्नस लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। देखिए, जोगी मुजक्कर है, जोगी का मुअन्नस होता है जोगन। नाग नाग का मुजक्कर होता है नागिन। और फिरंगी का मुज, का मुजक्कर होता है फिरंगन। ये जो फिरंगी है अंग्रेज़ को कहते हैं, यानी कि फिरंगी कहा जाता है इंग्लिश मैन को और फिरंगन कहा जाता है इंग्लिश वुमेन को। तो मुअन्नस इसमें से एक भी लफ्ज़ नहीं है तो ई हो जाएगा। अगला सवाल, सिफ्त निस्बती की निशानदही कीजिए, यानी कि जिससे निस्बत बताई जाए। देखिए, नाबीना या नालायक ये जो है खासियत हैं और अरबी जो है वो निस्बत है। अगला सवाल, जैसे अभी आया ब्रिटिश मैन को जो है वो फिरंगी कहते हैं, हिंदुस्तानी को हिंदी कहते हैं, जो अरब के लोग हैं उनको अरबी कहते हैं। अगला सवाल, वो फेल जिसका असर फाइल से गुजरकर मफूल तक पहुंचे उसे क्या कहते हैं? फेल मुतअद्दी। अगला सवाल, फेल की बलिहाज मानों की कितनी किस्में हैं? तो फेल की जो है वो कितनी किस्में हैं? हाल, माजी, मुस्तकबिल। कितनी हो गई? हाल, माजी, मुस्तकबिल। जो चल रहा है, जो गुजर गया है, ये जो आने वाला है। अगला सवाल, वो माजी जिससे ये जाहिर हो कि गुज़िश्ता ज़माने में काम जारी था उसे क्या कहते हैं? यानी कि देखिए, जो बात पुरानी हो गई उसको माजी कहेंगे, अगर वो पूरी हो गई तो माजी तमाम हो गया, और अगर पूरी नहीं हुई तो नातमाम, माजी नातमाम। अगला सवाल, जिस फेल से ज़माना मौजूद का इजहार होता है उसे क्या कहते हैं? देखिए, ज़माना जो है वो तो चल रहा है, और जिससे आज की बात यानी कि हाल की बात मालूम हो उसे क्या कहेंगे? ज़माना हाल। अगला सवाल, मैं पढ़ रहा हूँ किसकी मिसाल है? यानी कि ये नहीं पता कब से पढ़ रहा हूँ और ये नहीं पता कब तक पढ़ूंगा, तो अभी काम जो है वो कंटिन्यूएशन में चल रहा है, तो ये क्या है? कॉन्टिन्यूअस है, तो ये हाल नातमाम है। अगला सवाल 103, जिसमें आइंदा ज़माने में काम जारी रहना पाया जाए उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो है वो आ, आने वाले वक्त में, तो देखिए तीनों मुस्तकबिल होंगे, लेकिन जिसमें जो है वो मुतलक हो, बात जो है वो घूम रही हो, पता ना लग रही, तो उसको उसमें काम जारी रहने वाले को कहेंगे मुस्तकबिल मुतलक। अगला सवाल, वो हरूफ जो एक लफ्ज़ का इलाका किसी दूसरे लफ्ज़ से जाहिर करते हैं उसे क्या कहते हैं? यानी कि एक बात को दूसरे से जोड़ देते हैं, कंजंक्शन जिसे इंग्लिश में कहते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? हरूफ रब्त। अगला सवाल, वो अल्फाज जो जोश या जज्बे में बेतहाशा ज़बान से निकल जाते हैं उसे क्या कहते हैं?
क्यों? अचानक से जो है वो खुशी या गम की कैफियत में निकल गए उन हरूफ फिजाइया। एक्सक्ला एक्सक्लामेटरी। कौन से होते हैं? एक्सक्लामेटरी कहते हैं इसको इंग्लिश में। अगला सवाल, देखिए ये जो है वो पैराग्राफ दे रखा है, इसको मैं पढ़ लेता हूँ बहुत स्पीड में। चकबस्त ने जिस माहौल में आग खोली वो सरात से बदल रहा था। एक तरफ कदामत कदामत का रंग था जो अभी समाज पर छाया हुआ था, और दूसरी तरफ नई तहजीब की बढ़ती हुई रोशनी थी जो आहिस्ता आहिस्ता अपना असर जमा रही थी। इस माहौल में तबाह ज़्यादा मुश्तइल और मयार ज़्यादा सख्त थे। कुछ लोग कदामत परस्त थे, कुछ एक नई दुनिया के ख्वाब देख रहे थे, कुछ ऐसे भी थे जो थोड़ी सी इसलाह, थोड़ी सी तब्दीली, थोड़ी सी रफूगरी के कायल थे। चकबस्त इस आखिरी तबके से ताल्लुक़ रखते थे। वो लखनऊ की तहजीब, तमद्दुन, माशरत और अखलाक के दिलदादा थे, मगर उसके साथ ज़माने का रुख देखकर और रोशन ख्याल तालीम और रोशन ख्याल और तालीम याफ्ता होने की वजह से इसलाह तरमीम के भी हामी थे। वो न सिर्फ एक अच्छे शायर, अच्छे नक्काद और अच्छे अहले कलम थे, बल्कि अच्छे इंसान भी थे। अब ये देखिए, इसमें सवालात शुरू होते हैं। अब इसको हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहले जो सवाल आ रहा है, तबाए का वाहिद, यानी कि तबाए छाप, ये तबा इसका वाहिद होगा, यानी कि तबा मीन्स छापना और तबाए बहुत सारी चीज़ें छापना। अगला सवाल, तरमीम के क्या मानी है? देखिए, तब्दीली कर देना, काट छाट कर देना, रद्दो बदल कर देना, ये सारे मानी जो है वो तरमीम के लिए इस्तेमाल होते हैं हसबाला में एक से जायद। अगला सवाल, ज़ैल में से मुरक्कब अल्फाज की निशानदही कीजिए। तो देखिए, इसमें जो है वो सारे के सारे अल्फाज मुरक्कब हैं। दिल और दादा से है, रोशन और ख्याल से, रफ़ू और गर से है, तो तीनों ही जो है सवाल ये वो तीनों ही मुरक्कब हैं, यानी कि हसबाला में एक से जायद। सवाल नंबर 109, सरात के क्या मानी है? बहुत तेज़ी। अगला सवाल, शायर की जमा क्या है? तो देखिए, शायर की जमा या तो शायरों हो या शोरा हो, जो भी लिखा हुआ हो वो हो सकता है। अरे शायरा गलती से लग गया, शोरा। अगला सवाल, सर सैयद कहते थे कि शाह साहब अपनी खानका से कभी नहीं उठते थे और किसी के यहाँ नहीं जाते थे, इल्ला माशाअल्लाह सिर्फ मेरे वालिद पर जो गायत दर्जे की शफ़क़त थी, इसलिए कभी कभी हमारे घर कदम रंजा फरमाते थे। बिस्मिल्लाह होने के बाद सर सैयद ने कुरान मजीद पढ़ना शुरू किया। उनके ननिहाल में कदम उनके ननिहाल में कदीम से कोई ना कोई उस्तानी नौकर रहती थी। सर सैयद ने उस्तानी ही से जो एक अशराफ घर की पर्दानशी बीबी थी, सारा कुरान नाजरा पढ़ा था। वो कहते थे, मेरा कुरान ख़त्म होने पर हदी की मजलिस जो ज़नाने में हुई थी और वो इस कदर दिलचस्प और अजीब थी कि फिर किसी ऐसी मजलिस में कैफियत मैंने नहीं देखी। कुरान पढ़ने के बाद बा, वो बाहर मकतब में पढ़ने लगे। मौलवी हमीदुद्दीन एक ज़ी इल्म और बुजुर्ग आदमी थे। उनके नाना के यहाँ नौकर थे जिन्होंने उनके मामू को पढ़ाया था। उनसे मामूली किताबें करीमा, खालिक, बारी, आमद नामा वगैरह पढ़ी थी। सवाल नंबर एक सौ ग्यारह, इस इक़्तिबास में इल्ला माशाअल्लाह से क्या मुराद है? कभी कभी, रेयरेस्ट या रेयर।
ये यूज़ होता है। ये पुरा कदीम दिल्ली की ज़बान में, देहलवी ज़बान में इस्तेमाल होता है। अक्सर तहरीरों में मीर अम्मन ने भी इस्तेमाल किया है। अगला सवाल, मकतब की जमा मकातिब। देखिए मकतूबात और मकतूब जो है ये मक, मक, ये मकतूब की जमा मकतूबात है, ख़त वाली जो होती है। अगला सवाल, मुज़क्कर लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। तो देखिए मजलिस भी जो है वो आम तौर पर मुज़क्कर इस्तेमाल होती है। मजलिस के लिए भी लफ्ज़ मुज़क्कर इस्तेमाल होता है, खानका के लिए भी जो है वो लफ्ज़ मुज़क्कर इस्तेमाल होता है, और उस्तानी जो है वो ये मुअन्नस है। हस्बाला में एक से ज़ायद। सवाल नंबर 114, लफ्ज़ ज़नाना के क्या माने हैं? ज़नाना तो हम जानते ही हैं कि ये औरतों को कहते हैं। अगला सवाल, शफ़क़त का मुतरादिफ। देखिए शफ़क़त का जो मुतरादिफ होगा, हम मानी होगा, सिनोनिम होगा, वो मोहब्बत। अदावत और नफ़रत इसका उल्टा होगा। एक और जगह से दावतनामा आया। हमारे मेज़बान वहाँ के मुअज़्ज़िज़ और दौलतमंद तरीन लोगों में से थे। मेज़बानी के फ़राइज़ खातून खाना अदा कर रही थी। डाइनिंग रूम में पहुँचे तो उनको तारे नजर न लगे। ऐसी खूबसूरत कीमती पुरतकल्लुफ़ नायाब चीज़ एक साथ कब देखनी नसीब हुई थी। अलबत्ता उनका तज़किरा मिलाद में सुनाया था या तिलिस्म होशरुबा में पढ़ा था। मालिक मकान से ज़्यादा पुरशौकत नौकरान नौकर नौकरानियाँ थे। किसकी ताज़ीम कीजिए और किससे ताज़ीम लीजिए। खाने कमरे में दाखिल हुए तो मालूम हुआ कि शायद दुनिया के सबसे बड़े आदमी का सबसे बड़े शफा खाने में ऑपरेशन होने वाला है। हर तरफ सवाए सिफाई और सामान्य जर्राही कुछ नज़र ना आता था। अव्वल तो खाने का गांग बजा तो हमने समझा हमारी रूह कब्ज़ करने का कोई आला ईजाद हुआ है। अब देखिए इसके सवालात 116, पुरशौकत से क्या मुराद है? कीमती और शानदार, तो हस्बाला में एक से जायद। अगला सवाल, खाने से पहले बराए इत्तला बजने वाली घंटी घंटे को क्या कहते हैं? इसमें जो है वो गोंग इस्तेमाल हुआ है। अगला सवाल, तिलिस्मी होश रुबा का ताल्लुक किस सिन्फ़ अदब से है? देखिए इस पर दो चार चीज़ों की गुफ्तगू हो जाए दास्तान के मामले में। तिलिस्मी होश रुबा दुनिया की सबसे तवील दास्तान है, दुनिया की सबसे तवील दास्तान, पहली चीज़ ये है। दूसरा, इसकी जो है वो कितनी जिल्दें हैं कुल? तिलिस्मी होश रुबा की जिल्द नौ है। तिलिस्मी होश रुबा को जो कंपाइल किया है या मुरत्तिब किया है वो शमशुर रहमान फारूकी ने किया है। किसने किया है? शमशुर रहमान फारूकी ने। चूँकि सवाल आया है इस पर थोड़ी सी बात हो जानी चाहिए। उसके अलावा इसने इसको जो लिखा लिखा है वो मुंशी मोहम्मद हुसैन और अहमद हुसैन कमर, दो लोगों ने लिखा है। मुंशी मोहम्मद हुसैन और अहमद हुसैन कमर, दो लोगों ने मिलकर लिखा है तिलिस्म होश रुबा को।
अगला सवाल, दिन को तारे नजर आना क्या है? तो दिन को तारे नजर आना मुहावरा है। अगला सवाल 119, फ़राइज़ का वाहिद क्या है? देखिए फ़राइज़ का वाहिद जो है वो वैसे फ़र्ज़ होना चाहिए, लेकिन फरीज़ा भी उसका माना जा सकता है। अगला सवाल, गैरत और खुददारी का ये हाल था कि इंतहाई इनकसार, इनकसार के बावजूद जब इज़्ज़त नफ्स का सवाल आता तो मोम जैसी नरमी फौलाद की तरह सख्त हो जाती। एक दफ़ा रामपुर से तशरीफ़ ला रहे थे और मुरादाबाद स्टेशन पर ट्रेन में अव्वल दर्जे में बैठे हुए थे। बिस्तर बिछाया जा चुका था, वे लेटे न थे कि उस अव्वल दर्जे के डिब्बे में एक फिरंगी तशरीफ़ लाए। वो एक हिंदुस्तानी को फर्स्ट क्लास में बैठे हुए देख कर चीबा जबी हुए, जिस पर, जिस बर्थ पर हकीम साहब का बिस्तर लगा हुआ था उस पर खुद कब्जा करना चाहते थे, इसलिए आते ही हकीम हुक्म दिया उधर जाइएगा। वो बार बार कहते रहे, लेकिन हकीम साहब खामोश रहे और टस से मस न हुए, क्योंकि उनके पास फर्स्ट क्लास का टिकट था। इतने में अंग्रेज़ का मुलाजिम सामान लेकर दाखिल हुआ। अब देखिए इज़्ज़त नफ्स क्या है? हमीयत भी है, खुददारी भी है, खुद की इज़्ज़त भी है, एक से ज़्यादा। अगला सवाल, चीबा जबी होना के क्या माने हैं? यानी कि माथे पर बल पड़ना, इसका जो माना इस्तेमाल होता है वो चीबा जबी होना, ये फ़ारसी का मुहावरा या मकूला है, तो उसका जो उर्दू में इस्तेमाल होता है माथे पर बल पड़ना, नाराज़ होना। अगला सवाल, इनकसार के क्या माने हैं? आजिज़ी भी है, ख़ुद को छोटा समझना भी है, खाकसारी भी है, तो इसमें हसबाला में एक से जायद। अगला सवाल, टस से मस ना होना, बिल्कुल ना हिलना या अपनी इस जगह से बिल्कुल ना हिलना। अगला सवाल, हकीम की जमा क्या है? तो अब हकीम की जमा जो आएगी वो हुक्मा दो है, हुक्मा एक तो हुक्मा इस्तेमाल होती है और दूसरा हकीमों, और इत्तफाक से इसमें दोनों में से एक भी नहीं है तो ई होगा, हुक्मा या हकीमों। अगला सवाल, नॉवेल इब्नुल वक्त किसकी तसनीफ़ है? तो नॉवेल इब्नुल वक्त जो है वो डिप्टी नसीर, वो डिप्टी नज़ीर अहमद की तसनीफ़ है। अगला सवाल, सौदा का पूरा नाम क्या था? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। सौदा क्यों लगाते थे तखल्लुस अपने नाम में? क्योंकि इनके वालिद बगर्ज़ तिजारत जो है वो काबुल से हिंदुस्तान आए थे, इसलिए। अगला सवाल, मथनवी फूलबन किसने लिखी? इब्ने निशाती। अगला सवाल, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ पूरा नाम है। अगला सवाल, नया शिवाला किसकी नज़्म है? तो देखिए नया शिवाला जो नज़्म है वो अल्लामा इकबाल की है। किसकी है? अल्लामा इकबाल की। पहला ही शेर है उसका, सच कह दूं या बरहमन गर तू बुरा न माने, तेरे सनम को दो के बुत हो गए पुराने।
ये उसका पहला शेर है। अगला सवाल, तरक्की पसंद अदबी तहरीक की पहली कॉन्फ्रेंस जो 1936 में मुनक्कद हुई थी, उसकी सदारत किसने की थी? प्रेमचंद ने सदारत की थी और प्रेमचंद ने सदारती खुतबा दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमें हुस्न का मेयार बदलना होगा। अगला सवाल 132, ज़ैल में से किसका शुमार तरक्की पसंद शायर के तौर पर होता है? अली सरदार जाफरी भी हैं, मखदूम मुहीउद्दीन भी हैं, फैज़, कैप्टन फैज़ अहमद फैज़ भी हैं। तो ये जो है हसबाला में एक से जायद। अगला सवाल, आशिफ्ता बयानी मेरी क्या है? तो आशिफ्ता बयानी मेरी जो है वो आप बीती क्या है? आप बीती या खुद नविश्त है। क्या है? खुद नविश्त। और किसकी है? रशीद अहमद, रशीद अहमद सिद्दीकी की। किसकी है? रशीद अहमद सिद्दीकी की। तो इसमें से ई होगा, हसबाला में से कोई नहीं। अगला सवाल, वो कसीदा जिसमें किसी शख्सियत की मदह सराई की जाती है, क्या कहते हैं? यानी कि मदह कहते हैं तारीफ को, तो वो होगा मदहिया। अगला सवाल, कसीदे का अहम शायर कौन है? तो कसीदे का जो इमाम कहा जाता है वो सौदा को कहा जाता है। अगला सवाल, खुशी और मसर्रत पर ख़त्म होने वाले ड्रामे को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तरबिया, कॉमेडी, कॉमेडी। और ये जो है वो इंग्लिश में इसको कॉमेडी कहते हैं, और जो गम पर ख़त्म होता है, हुज़निया होता है, उसको ट्रेजिडी कहते हैं। अगला सवाल, ज़ैल में से किस मसनवी के मुसन्निफ़ मीर हसन हैं? देखिए, कुतुब मुश्तरी किसकी है? ये वजी की हो गई, मुल्ला वजी। ज़हर इश्क शौक लखनवी, मिर्ज़ा तसद्दुक हुसैन शौक लखनवी की, और गुलजार नसीम जो है वो नसीम की हो गई। तो इसमें क्या जवाब होगा? हसबाला में से कोई नहीं। तो कौन सी है मीर हसन की मशहूर मसनवी? सहरुल बयान। अगला सवाल, बाग़ बहार क्या है? बाग़ बहार जो है वो दास्तान है और किसकी है? मीर अमन की, जिसमें चार दरवेश का किस्सा बयान किया गया है, जो कि फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई, और ये उर्दू की पहली ऐसी दास्तान है जिसका किसी गैर मुल्की ज़बान में तर्जुमा हुआ था। गारसा दित्तासी ने फ्रेंच में इसका तर्जुमा किया था। अगला सवाल एक सौ उनतालीस, किस नॉवेल के मुसन्निफ डिप्टी नज़ीर अहमद हैं? तो देखिए, डिप्टी नज़ीर अहमद मरातुल उरूस 1936 में ये डिप्टी नज़ीर अहमद का है। देखिए, जो चीज़ हमें समझ में आ जाए उस पर जो है थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। दूसरा तौबतुन नसूह भी ये जो है डिप्टी नज़ीर अहमद का है।
और इब्नुल वक्त भी डिप्टी नज़ीर अहमद का है। ये सारे के सारे जो हैं वो डिप्टी नज़ीर अहमद के हैं। इसमें गलती से मैंने ये 1936 लिख दिया है, जबकि ये जो है वो अट्ठारह सौ उनहत्तर का है। ये अट्ठारह सौ उनहत्तर है और तौबतुन नसूह जो है वो अट्ठारह सौ चौहत्तर है और तीसरा जो है इनका इब्नुल वक्त अट्ठारह सौ अट्ठासी, यानी जिस साल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पैदा हुए वो है। तो इसमें से हसबाला में एक से जायद। अगला सवाल, जिस सिन्फ शायरी में किसी की मौत पर इजहार गम किया गया उसे क्या कहते हैं? मरसिया, इलेजी। क्या कहते हैं इंग्लिश में? इलेजी। अगला सवाल 141, किस शायरी को उर्दू का बाबा आदम कहा जाता है? वली दकनी को। अगला सवाल, दरबार दिल्ली और बरक़ कलीसा किसकी नज़में हैं? ये जो है तंज़ मज़ाह की बेहतरीन नज़में हैं अकबर इलाहाबादी की। अगला सवाल, फ़राक गोरखपुरी का पूरा नाम क्या था? रघुपति सहाय फ़राक गोरखपुरी, और ये अंग्रेज़ी के प्रोफेसर थे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में। अगला सवाल, इकबाल के शेरी मजमुए का क्या नाम है? तो देखिए इकबाल का इकबाल का जो शेरी मजमुआ है ये ज़रब कलीम 1936 में है। उसके बाद जो है वो बांगे दिरा 1924 में है और बाले जिब्रील 1935 में है। ये सारे हैं, इसीलिए मैंने इनका जो है वो सन लिख दिया ताकि एक सवाल की जगह कई सवालात हमें मिल जाएं। अगला सवाल, तंज़ मज़ाह निगार की हैसियत से किसकी शनाख्त है? देखिए पतरस बुखारी भी हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी भी हैं, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग भी हैं, तीनों के तीनों हैं, तो हसबाला में से एक से जायद। अगला सवाल 146, मजहर इमाम कौन थे? ये शायर थे। अगला सवाल, इनमें से किसे साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया? सवाल नंबर एक सौ सैंतालीस। देखिए जाबिर हुसैन को 2007 में मिला है ताकि हमें इनको सन भी मालूम हो जाए। उसके बाद में जो है वो 1990 में अब्दुस समद को मिला है और वहाब अशरफी को 2005 में मिला है। ये तीनों को जो है वो साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। जाबिर हुसैन 2007, अब्दुस समद 1990 और वहाब अशरफी 2005, यानी कि तीनों को मिला है एक से जायद। मैंने इसीलिए इनका जो है वो सन लिख दिया है ताकि थोड़ा सा बेहतर रहे। अगला सवाल, ज़ैल में से किसकी शिनाख्त नज्म के शायर की है?
हयातुल्लाह अंसारी जो है वो सहाफ़ी हैं, अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं। सुहेल अजीमाबादी बड़े अफसाना निगार हैं, बिहार के प्रेमचंद कहलाते हैं। और उसके अलावा एक ही बचे इसमें सुदर्शन, ये नज्म निगार हैं। अगला सवाल, शाद अजीमाबादी का नाम क्या था? सैयद अली मोहम्मद शाद अजीमाबादी। अगला सवाल, किस शायर का शुमार दक्कन के अहम शायर की हैसियत से होता है? कैफ़ी आज़मी आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में पैदा हुए और मुंबई में इंतकाल हुआ। मजरूह सुल्तानपुरी ये सुल्तानपुर में पैदा हुए और मुंबई में इनका इंतकाल हुआ। अली सरदार जाफरी बलरामपुर में पैदा हुए और मुंबई में इनका इंतकाल हुआ। तो मुझे तो नहीं लगता कि इनमें से कोई भी है। अगला सवाल, अच्छा ये आखिरी सवाल था 150। अगर हम देखें कि ये सवालात सबसे ज़्यादा किस किताब से आए हैं, तो देखिए एन सी ई आर टी की ये किताब है जिसको मैंने पहले भी कई मरतबा कहा है कि इसको देखना बहुत ज़रूरी है। और कवायद के सवाल एन सी ई आर टी की उर्दू उर्दू कवायद व इंशा से आए हैं। इसके अलावा ये देखिए, ये टेंथ और ट्वेल्थ की कंबाइंड किताब है, ये दोनों की एक साथ किताब है। इसके बाद जो है वो उर्दू ज़बान व अदब की तारीख़ से अच्छे खासे सवालात आए हैं। तो देखिए एन सी ई आर टी की जो किताबें हैं वो आपके किसी भी इम्तिहान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर आपने एन सी ई आर टी की किताबें पढ़ ली तो आप जो है वो सत्तर फ़ीसद से ज़्यादा कामयाब हो गए इम्तिहान में। एक बार अगर सबका सवालनामे देख लेंगे तो आपके जो चांसेस होते हैं, आपके जो मौक़े होते हैं वो 95 यानी पचानवे फ़ीसद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अब बात करते हैं कि हमें ये सवालनामा किसने भेजा है। तो ये हमें जुल्फ़िकार साहब ने, ये जुल्फ़िकार साहब ने भेजा है। और इसी तरीके से अगर आपको कोई भी सवालनामा हल कराना हो तो आप वो जो है वो हमारे पास व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पर, मेल पर भेज सकते हैं, उसको इंशाअल्लाह हल कराया जाएगा। देखिए अब ये जो है वो TGT PGT के एग्ज़ाम के सवालनामे हल हो गए हैं। अब जो है वो इससे आगे आपको कौन से सवालनामे कराने हैं ये ज़रूर बताइए, ताकि जो है वो बेहतर सवालनामों को हल किया जा सके। ये सवालनामा बशकल पीडीएफ आपको जो है वो मेरे टेलीग्राम के Educational Updates Group पर मिल जाएगा। और अगर मैं उसका जो है डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर दूंगा, अगर आपको ना मिले तो आप मुझे जो है वो व्हाट्सएप, टेलीग्राम या मेल पर मैसेज कर सकते हैं, आपको वहाँ से भी ये पेपर दस्तयाब हो जाएगा।